गुड मॉर्णी स्टूडेंट पेटा जी आज सीकरांगे लेसन नमबर फोर। सदे लेसन दा नाम है दा लंचियोन जिस दा अर्थ है दुपहर दा खाना तो पेटा ओथरे गिने विलियम संबर सेट मौगम ठीक है पेटा तो एह कहानी पेटू पान पाव जादा खान वाले वियांग है इस कहानी विच लेखक दी एक पेटू और तनाल मुलाकात दा वर्णन किता गया है तो पेटा कहानी शुरू कार दन्या कैंदे कि लेखक पैरस विच जड़ा ही समसान काट देखो लिक छोटे जह मकान विच रहेंदा सी जो के सहर तो बहुत दूर है गासी तो यह जड़ मकान ही उकरायत लेखक ने लेखक दी आम दन बहुत ही काट सी जिस विच उस दा गुजारा बहुत मुशकल नाल चलता सी तो लेखक ने जिस नवा नवा ही कहानी यह लिखना शुरू किता सी जिस करके उसनू बहुत काट पैसे मिल दे सान इस आर्थिक स्थिती वीची लेखक नुँ एक औरत दी जड़ी एस ये लेटर मिली पतर मिली ये जो कि लेखक दिया लिखियां के ताबा पढ़दी सी जिससे तो सिद्ध हो जन्दा कि ओ औरत बहुत पढ़ा कूजे आई ही जड़ी मतलो लेखक दी हर एक रचना न पढ़दी ही ओ लेखक दी पर स उस दे लेटर दा जवाब दिता, ते औरतने चिठी वीच लिख्या है कि ओ प्यवेर से क आमली या रही है, ते ओ हो उसनु मिलके दो पेयर दा खाना जेड़ा उन्ना दे नाल खाना चाने विचंद न किसी रेस्टोरेंट विच घाना चान्दय है। उसने चिठी विच एवी लिख्या कि ओ उसनु सिरफ वीरवाड ही शुट्टी हुन दी है ते ओ हो फायोट रेस्टोरेंट जड़ा कि बहुत मैंगा ही ओदे विच ही उन्हों मिल सकते एक बहुत ही मैंगा रेस्टोरेंट ही का ही पैरस्ता ठीके मेटा उस समय दिगाला है लेखक और पूरे मही नेदे खर्चवाते सिर्फ 80 फ्रैक सी और लेखक नूँ पता सी कि जड़ा फायोट है रेस्टोरेंट बहुत ही मैंगा है तो उसे सिंपल लंच वी करना बहुत ज्यादा मैंगा पिनता है फिर लेखक ने उस वेरे लेखक ने सोच आ कि हाज मिलन दा ट करेंगा उसने मिहिने मतलब अपने खर्चे नूँ काट करके पैसे बचाओन बारे सोच यह सारी अंगलना सोच के लेखक ने ओरतनों मिलन वस्ते हां कर देती उनने सोच कि मेरे को असीफ रहा के गया ते मैं मतलों का अपने पापना खर्चा काट करांगा ते ओस औरतनों मि ली ता लेखक ने देख्या कि ओहो एक तांदरुस्तोर सी ते उस दी उमर लाग पाग 40 साल सी मतल चाली सालां देही देखने वी चू काफी पसनेल्टी डोर्त लाग रही सी ते उस दे तीथ थोड़े जै लंबे ही जैसा एक सिंपल तीथ हूं दे सिंपल तीथां दा कार सी मतल दिया रचनावाँ दी तरीफ का रही सी गल कर दे कर दे ओ फैयोट रेस्टोरेंट विच पहुंच गे ते वेटर उनना दे को मैन्यू लाकि आया लेखक एवे कहरान हो गया कि हर चीज जड़ी हर एक चीज दा रेट बहुत ही हाई है पर जदू ओरत ने क्या कि ओध मतलो्ड बहुत कात खान दिया घुनी लेखक नहीं बहुत ख़ुशा उन्हिट उहरत ने क्या कि ओ लुट्प शीलमग फीश ही खाना पसांद कर दिया tweyr ने क्या कि है ऐ मूम समय फीश्टो को तुट है मतल्किंड इसेंटoshima क् exercise 6 लेवीन इस तोफ कंदा रचका crucified ही इसें है मुष्कल नहीं मिल दी ते बहुत ही मतलब मुष्कल नहीं हो नहीं बड़ी मुष्कल नहीं जड़ी ये फिश लेक आया थे इनु बन दिया है ये टाइम लगना है ठीक है ते तुसी उन्हां चेक कोई और चीज ओडर कर दियो क्योंकि हुन रेस्टोरेंट वेच गेने तो उन जड़ी हुन दिया ओ खाना पसांद है तो इस तो बिना ओ लंच नहीं कर दी लेखक ने सोचया कि कैवियर तो बहुत महेंगा है उसनों उस दे मतलब गुसा भी आया पर फीर भी उसने आपने आपनों शान्त कर लिया तो लेखक ने वेटर नू क्या क्यों क्यों जड़ी ल सब तो सस्ता पोज नहीं हो से रेस्टरेंट विच ते और ते ने जड़ी सेलमन फिश ते जड़ा दूज जाही कैवियर कैवियर खा लिया ते कहा कि चिकन खान देना लोस ता पेट थोड़ा जड़ा पारी हो गया मतलब ज्यादा रज के खा लिया ते कि मेरा हुन पेट प पिना पसंद करेगी लेखकरन कमेः पैसे राभी चिंतसी पर फैर वी इन वेटहनों छापियान लेंद वस्ते किया ते उन्ने कैया मेरे वास ठीक पानी गलास लाख की आ जना ठीका एवन बहार ना किता कि डाक्तर ने उन्नु हैं और सेंपियन पिन दू मना किता ह encont?मति हम नाल नाल ओर जड़ी ही लेख का दियां रिचनामां दियो दिया तो बहुत रिवकार ही इसी पर हूं जड़ा लेख का ओनों अपनी प्रसंसा सुनन वेच कोई दिल्चस्पी नहीं सी क्योंकि वदा खर्चा हो रहा ही उस तो उसनों सिर्फ बेल दी ही प्रोब्लम बेल दी चि प्रचान होएगा उत्हुंदा ते फिर आईस्क्रीम गाई ते आईस्क्रीम बादों ने कॉफी भी आडर कार देती के दे कि जदु वेटर जड़ा ही पीच रेड रेड पीच लाके जा रहा ही आडू मतल लाके जा रहा है ते ओ और तदी नजरोद पहागी ते हो कन दी कि म मोसमनाहों देकार के जड़े आरू ही वह बहुत महेंगी है उसनों खान लएग वेटर लएटर नो पुछया कि ओड़ू लाके जा रहा है वेख्या ते आरू लाके जा रहा ते ओ ओरत ने किया कि उनने पीच भाने है मत आड़ू खाने है लेखरा वेटर पैसे लाकिन यह ते अंत विच साब कुछ खा पी के और जड़ी अंत विच उसने और नल हाथ मिलाया लेखकने ते उसनों किया कि अग्गे तो मतलु जिस्ता तादा पेड खादा थे खाना सारा उनने ही बट अग्गे और तक एन लगी कि अग्गे तो मैं बहुत हलकाई खान दी यां ते मैं अग्गे तो जादा नी खान दी ते लेखकने किया कि तो ही मता काटी खाया करो ते फिर लेखकने किया कि मैं ते राद भी नी खाना खान दा मैं मता इन रखदां कि मेरा पेट साही देवे ते उस तो बाद फिर लेखकने सोच आ कि अपने मानची सोच दा है कि इनना कोश त ते मिनू हदायत देंडें कि मतलव काटी एक दू चीजा लेनिया चाहिए दियां फिर हुने सोचा कि यह ओरता ते मिनू पेटू लग दिया ते फिर एक दू जय तुना ने विदा लेली पर हुन 20 साल बीत चुकां तो बाद भी जड़ा लेखा कुनू और ते नल कीता होया ल ते उस तो बाद जिदू इंटर्वेल हुन दिया मत ब्रेक हुन दिया ते ओधू ने गला ओधू ताक गलाई कर दे रहे ते लेखा कुनू यह वेक के बहुत खुशी होई कि और तो बहुत मोटी ते ओवरवेट हो गई है कान तो मतलग कि ज़्यादा खान दी ही ते ओधू क्योंकि और तो बहुत ज़्यादा मोटी ते ओवरवेट होगी ही ठीक है बेटा यह सारी हटी कहानी है दा लेंचियों ठीक है बेटा ते इस तरह एक वरी जरूर सुन लेना ते नेस्ट वीडियो वे चहीं लेसंदे जड़ें क्वेशन अंसर करांगे ते एदे क्वेशन अ पोट भी ही है कि तानू पता लाग जे कि कहानी विच की है यंगलना ता जहान क्वेशन अंसर करना असान होजे ठीक है बेटा इन्हों एक वरी जूर पढ़ लेना वेख लेना ते सुन लेना ते नेस्ट वीडियो च मिल दे हां ठेक क्यार